मैं शशि चंद्रा आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने YouTube channel study with chandra shashi में। तो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ आप सभी अच्छे और स्वस्थ होंगे। तो बच्चों, आज हम करेंगे आपकी पक्ष पाँचवीं कक्षा का जो गणित का जादू है उसका पहला पार्ट मछली उछली। पहला पार्ट है ये मछली उछली। तो चलिए शुरू करते हैं ये पार्ट। और इससे पहले ज़रूरी बात बच्चों, यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आगे आने वाली वीडियो का आपको टाइम से नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का पाठ। गहरे समुद्र में देखो प्यारी सी रंगीन मछलियाँ तैरती शांति से। ये देखो, ये गहरा समुद्र है और ये है मछली जो कि शांति से तैर रही है। तीन पंक्तियों में कही गई इस कविता को हाइकू कहते हैं। हमारे यहाँ कविता बोलते हैं इसको, मतलब भारत में हम लोग बोलते हैं ऐसी लाइनों को जो ऐसे लिखी जाती हैं कविता, ठीक है। और यहाँ जापान में क्या कहते हैं लोग? जापान में कहते हैं हाइकू। क्या कहते हैं कविता को? हाइकू। जापान में लोगों को बहुत पसंद है हाइकू यानी कविताएँ, ठीक है। तो चलो एक और हाइकू पढ़ते हैं। तालाब शांत स्थिर, मछली उछली और लौटी, तालाब लहरों से हिल गया। ठीक, क्या तुम्हें कोई मछली रानी से संबंधित कविता याद है? तो कोई कविता अगर आपको याद हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखना। यहाँ बच्चों के बनाए गए मछलियों के कुछ चित्र दिए जा रहे हैं। ये देखो, ये बनाए गए हैं बच्चों द्वारा। अब तुम मछली के बारे में सोचते हो तब मछली की कौन सी आकृति तुम्हारे दिमाग में आती है? मछली का चित्र बनाने के लिए वर्ग और त्रिभुज का उपयोग करो। अब देखो, त्रिभुज का उपयोग करेंगे आप मछली बनाने के लिए, इस तरीके से करेंगे, ठीक। तो ये बन गई मछली। ये आँख बना दो और ये मुंह बना दो, ठीक है, इस तरीके से, ठीक। आगे देखो, अपने आसपास कपड़ों पर, चित्रों पर, दरी आदि पर मछली के डिजाइन ढूंढो। मीन का अर्थ है मछली और मीनाक्षी का अर्थ हुआ वह लड़की जिसकी आंख मछली जैसी है। क्या तुम ऐसी आंखों वाली व्यक्ति के बारे में सोच सकते हो? अब देखो, आपकी किताब में ही दे रखी है। देखो, देखिए ना, मछली जैसी आंखों वाली ये लड़की, क्या नाम हो सकता है इसका? मीनाक्षी, ठीक है। एक ऐसा चेहरा बनाओ जिसकी आंखें मछली जैसी हों, ठीक। तो आप एक ऐसा चेहरा बनाना जिसकी आंखें मछली जैसी हों। एक सेंटीमीटर मछली अलग-अलग आकार की हो सकती हैं। सबसे छोटी मछली लगभग एक सेंटीमीटर लंबी होती है। एक सेंटीमीटर लंबा मतलब इतनी इतनी लंबी होती होगी, ठीक है। अप, आपके पास फुट्टा होगा, फुट्टे से नापना एक सेंटीमीटर कहाँ आता है और लाइन खींच के देखना कि एक मछली एक सेंटीमीटर वाली कितनी लंबी हो सकती है, ठीक, इस तरीके से, ठीक।
तुम अधिक से अधिक कितनी लंबी मछली के बारे में सोच सकते हो? तुम्हारी बड़ी मछली सबसे छोटी मछली से कितना गुना लंबी है? ठीक, तो ये वाली जो मछली है आप इसको नापना और फिर देखना एक सेंटीमीटर वाली जो मछली आप बनाएंगे उससे ये मछली कितनी लंबी है, फुट्टे से नापना। सबसे बड़ी मछली व्हेल शार्क है। वास्तव में यह व्हेल नहीं है बल्कि एक बहुत बड़ी मछली है। व्हेल मछलियों से अलग होती है। व्हेल हमारी ही तरह नाक से सांस लेती है, लेकिन मछलियों की नाक नहीं होती। वे पानी लेती हैं, हवा नहीं। व्हेल बच्चों को जन्म देती है, लेकिन मछली अंडे देती है। जो व्हेल होती है ना बच्चों, वो बच्चों को जन्म देती है, ठीक है। और जो मछलियाँ होती हैं वो पहले अंडे देती हैं और फिर उसमें से बच्चे निकलते हैं, ठीक है। और मछलियाँ हमेशा गिल से सांस लेती हैं, ठीक है, गिल। व्हेल शार्क बड़ी और ख़तरनाक दिखाई देती है, पर किसी को नुकसान नहीं पहुंचाती। वे मनुष्य पर हमला नहीं करती। एक व्हेल शार्क 18 मीटर लंबी है। जरा सोचो यह कितनी लंबी होगी। तुम्हारी लंबाई के लगभग 12 बच्चों को एक के ऊपर एक खड़ा करने से मिलने वाली लंबाई, अंदाज़ा लगाओ उसका वजन कितना होगा। तुम सभी 12 बच्चों के कुछ वजन से बहुत ज़्यादा, उसका वजन लगभग 16,000 किलोग्राम होगा। 16,000 किलोग्राम, ठीक है। तुम्हारा वजन कितने किलोग्राम है? मान लो आपका वजन 20 किलोग्राम है। कितना है? 20 किलोग्राम, ठीक है, किलोग्राम, ठीक। अब तुम्हारी ही तरह के 12 बच्चों का कुल वजन कितना होगा? तो भाई 12 बच्चों का वजन जानने के लिए आप क्या करेंगे, 12 को 20 से गुणा कर देंगे तो कितना आ जाएगा, 12 दूनी 24 और 0 का 0, 240 किलोग्राम। देखो व्हेल शार्क का वजन तुम्हारे जैसे 12 बच्चों के कुल वजन से लगभग कितना ज़्यादा होगा। तो व्हेल शार्क का कितना था, 16,000 किलोग्राम, और बच्चों का कितना है, 240 ग्राम, 240 किलोग्राम। अब इसको माइनस कर दो 16,000 में से, तो जीरो में से जीरो गया जीरो, ठीक है। यहाँ से हासिल लेंगे 10, 10 में से यहाँ लिया कितना हो गया 10, ये बचा कितना 9, तो 10 में से 4 गए कितना बचा 6, और 9 में से 2 गए कितना बचा 7, और ये छः की जगह 5 बचा था तो 5 और 1, 15,760, 15,760 किलोग्राम, ठीक है, किलोग्राम। इतना हो गया किसका वजन, कितना ज़्यादा है, 15,760 किलोग्राम, ठीक है। व्हेल और मछली में अंतर देखने के लिए उनकी पूंछों को ध्यान से देखो। तुम देख सकते हो कि मछली की पूंछ उसके शरीर पर सीधी खड़ी होती है, पर व्हेल की पूंछ दो पैरों के समान दिखाई देती है, ठीक है। ये देखो इसकी पूंछ कैसी है, सीधी खड़ी है, और इनकी पूंछ ऐसी है। क्या तुम तस्वीर में मछली को पहचान सकते हो?
मछली का स्कूल। मछली समुद्र में बड़े बड़े झुंडों में तैरना पसंद करती है, जिसे मछलियों का स्कूल कहा जाता है। झुंडों में होने के कारण उन्हें डर नहीं लगता। वे बड़ी मछलियों से सुरक्षित महसूस करती हैं। क्या तुम अपने स्कूल में सुरक्षित महसूस करते हो? हाँ, करते हैं। आप एक बार बताओ, जब आपके दोस्त आपके साथ होते हैं, ठीक है, तो आपको डर नहीं लगता ना? आप ऐसा सोचते हो मैं अकेला नहीं हूँ, मुझे कोई कुछ नहीं कह सकता। लेकिन जब आप अकेले होते हो तो आपको थोड़ा डर लगता है। बड़ी मछलियों को डराने के लिए कुछ छोटी मछलियाँ बहुत सारा पानी पीकर फूल जाती हैं और बड़ी दिखाई देती हैं। ये देखो, बड़े हो गए ना इनके पेट। जिंसी ने मछली के चित्र बनाने के लिए नीचे दी गई आकृतियों का उपयोग किया है। अब तुम भी इन आकृतियों का उपयोग नीचे दिए गए अलग अलग समुद्री जानवरों के लिए करो। ठीक है, तो आप क्या करेंगे, आप यहाँ पर देखो, इसको आप केकड़ा बना सकते हो ऐसे करके, ठीक है, ऐसे, ठीक इस तरीके से आप बहुत सारे जानवर बना सकते हो। ये देखो, इनमें से छांट के आप क्या करेंगे, जैसे आकृति दी गई है वैसे वैसे बना देंगे। जैसे गोल से ऑक्टोपस भी बना सकते हो, ठीक है, कछुआ भी बना सकते हो, मछली भी बना सकते हो। ये देखो, ये इस तरीके से केकड़ा बना सकते हो जैसे मैंने अभी बताया। मछुआरे और उनकी नाव। तुम में तुम में से कितनों ने समुद्र देखा है? तुम में से कितनों ने समुद्र देखा है? इसे तुमने कहाँ देखा है? क्या तुमने इसे फिल्मों में देखा है या सच में देखा है? तुम्हारे विचार में समुद्र कितना गहरा होगा, मालूम करो। क्या तुम्हें तैरना आता है? क्या तुम्हें समुद्र की ऊंची ऊंची लहरों से डर लगता है? भाई जो बच्चे वहाँ जाते हैं, वहाँ आसपास रहते हैं समुद्र के, उनको डर नहीं लगता, और जो घूमने जाते हैं उन्हें तो लगेगा। अपनी आंखें बंद करके सोचो कि समुद्र में ऊंची ऊंची लहरें उठ रही हैं। तुम्हारे विचार में लहरें कितनी कितनी ऊपर उठ सकती हैं? तो भाई दस मीटर से बीस मीटर तक ऊंची उठ सकती हैं हमारे विचार से। ठीक है, कल्पना करो कि मछुआरे अपनी नावों में बैठे हैं और लहरों के साथ उनकी नाव ऊपर नीचे हो रही है। मछुआरे अंधेरे में ही अपनी यात्रा शुरू कर देते हैं। कुछ मछुआरे अपनी लकड़ी के फट्टे से बनी साधारण सी दिखने वाली नाव से जाते हैं। देखो, ये लकड़ी के फट्टे से बनी हुई नाव है। अगर समुद्र तूफान समुद्र उफान पर हो और तेज हवा के साथ साथ ऊंची लहरें भी उठ रही हों, तब इन मछुआरों को बहुत मुश्किल से सामना करना पड़ता है। लकड़ी के फट्टों से बनी नाव बहुत दूर तक नहीं जा पाती। यदि हवा साथ दे तो ऐसी नाव लगभग एक घंटे में चार किलोमीटर तक चली जाती हैं। मतलब एक घंटे में कितनी? चार किलोमीटर तक चली जाती हैं। दस किलोमीटर तक जाने में उन्हें कितना समय लगेगा? अब बताओ, एक किलोमीटर में कितनी जाती हैं? यहाँ देखो, एक किलोमीटर में जाती हैं बराबर कितनी? चार किलोमीटर। ठीक है, तो दस किलोमीटर में कितनी जाएंगी?
तो चार को दस से गुणा कर देंगे, चालीस किलोमीटर चली जाएँगी। ठीक है, अंदाज़ा लगाओ तुम तेज़ चलकर एक घंटे में कितनी दूर जा सकते हो। कितनी दूर जा सकते हो? एक से दो किलोमीटर, बस, इससे ज़्यादा नहीं जाया जाएगा। ठीक है, मछुआरे हवा को महसूस कर सकते हैं और सूरज को देखकर अपना रास्ता खोज सकते हैं। हम में से बहुत से तो समुद्र में रास्ता ही भूल जाएंगे। यहाँ पर केवल पानी ही पानी दिखाई देता है और कुछ नहीं। पता करो, सूरज की ओर देखो और पता करो वह किस दिशा में उगता है। तो बताओ कौन सी दिशा में उगता है? पूर्व दिशा में। तुम जहाँ कहीं भी हो देखो कि तुम्हारे पूर्व में कौन कौन सी मज़ेदार चीज़ें हैं। भाई पेड़ है, ठीक है, और पक्षी हैं। ठीक, अपने पश्चिम की ओर देखने वाली दो चीज़ों के नाम बताओ। अब आप पश्चिम में देखो और बताओ कि क्या क्या चीज़ें आपको दिखाई देती हैं। जैसे पार्क भी दिखाई दे सकता है, कुछ भी चीज़ जो आपको अच्छा लगे, जो आपको दिखाई देती हो। वाह, कितनी मछलियाँ। समुद्र के अंदर मछुआरे उस जगह को ढूंढते हैं जहाँ उन्हें ज़्यादा मछलियाँ मिल सकें। वहाँ वे अपना जाल फैलाते हैं। उन्हें मछलियों को जाल में आने के लिए कई घंटों तक इंतज़ार करना पड़ता है। अलग अलग तरह की नावों को देखो। ठीक है, कुछ नावों में मोटर लगी होती है, देखो ये रही नाव, और वे समुद्र में बहुत दूर तक चली जाती हैं। समुद्र में दूर जाकर उन्हें ज़्यादा मछलियाँ मिल जाती हैं। मोटर लगी नावें लगभग 20 किलोमीटर प्रति घंटे तक चली जाती हैं। प्रति घंटे मतलब एक घंटे में कितनी? 20 किलोमीटर। ठीक, मोटर बोट साढ़े तीन घंटे में कितनी दूर तक जाएगी? अब देखो यहाँ पर एक चीज़ देखो, एक घंटा में कितनी जाएंगी? 20 किलोमीटर। ठीक है, तो साढ़े तीन घंटे में मतलब साढ़े तीन घंटे में कितनी जाएंगी? बीस को तीन से गुणा करो, बीस या साठ, साठ तो ऐसे ही हो गया। ठीक है, बचा कितना? आधा घंटा। आधे घंटे में कितने, अगर एक घंटे में बीस किलोमीटर जाएगी तो आधे घंटे में कितनी जाएगी? दस किलोमीटर जाएगी। तो कितना हो जाएगा? सत्तर किलोमीटर। है ना आसान? देखो एक घंटे में बीस किलोमीटर, तो बीस को तीन से गुणा करो, कितना हो जाएगा? तीन घंटे में कितनी चली जाएगी? साठ किलोमीटर। बचा आधा घंटा, मतलब एक घंटे में जाती है बीस किलोमीटर, तो आधे घंटे में कितनी जाएगी? दस किलोमीटर, तो कितना हो जाएगा? सत्तर किलोमीटर। ठीक, अब देखो पिचासी पिचासी किलोमीटर जाने में उसे कितना समय लगेगा? पता चला आपको? चार घंटे पंद्रह मिनट। ठीक, सीधा सीधा हिसाब है। देखो एक घंटे में चली कितना? बीस किलोमीटर, तो पिचासी किलोमीटर कितने में चलेगी? अब देखो अस्सी कितने में चली जाएगी?
अस्सी कितने में चली जाएगी? तो पहले तो कित, कितना निकालेंगे हम? एक किलोमीटर का निकालेंगे। एक किलोमीटर का निकालने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा? एक बटा बीस करना पड़ेगा, ठीक है। और फिर जब हम अस्सी का निकालेंगे तो अस्सी का निकालने के लिए हमें इसको एक बटा बीस और गुणा अस्सी करना पड़ेगा। तो बीस से जब हम अस्सी को भाग देंगे तो क्या आएगा? ठीक है, चार आ जाएगा। तो चार किलोमीटर तो यही निकल गया। एक घंटा बराबर बीस किलोमीटर, एक घंटे में जाती है बीस किलोमीटर, तो ये कितना हो गया? आधे घंटे में कितना जाएगा? दस किलोमीटर। और आधे से आधा यानी वन फोर्थ में कितना जाएगा? पाँच किलोमीटर, ठीक है। तो वन फोर्थ का क्या मतलब होता है? एक घंटे में कितने होते हैं बच्चों? साठ मिनट होते हैं। साठ के अगर आधे हम करें, ठीक है, तो कितना हो गया? तीस मिनट हो गए, ठीक है। और तीस मिनट के भी अगर हम आधे करें तो कितने हो जाएंगे? पंद्रह मिनट हो जाएंगे, ठीक है। तो अब देखो इसको ध्यान से समझना, एक घंटा बराबर बीस किलोमीटर, ठीक है, बीस किलोमीटर हो गया ये। एक घंटे में कितने होते हैं? साठ मिनट। तो एक बटा बीस गुणा साठ, तो बीस तिया साठ, तीन ये आ गया और पाँच ये बचा इधर। तो पाँच को जब हम तीन से गुणा करेंगे तो आ जाएगा ये पंद्रह। तो कितना हो गया? पंद्रह। मतलब चार घंटे पंद्रह मिनट में जो है ये कितना जाएगा? पिचासी किलोमीटर का रास्ता तय कर लेगा। मतलब कितना समय लगेगा? चार घंटा पंद्रह मिनट, ठीक है।